दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं lucent में से बहुत ही शानदार gk के क्वेश्चंस। हमारे चैनल पर रोज आपको लाइव क्लास भी मिलती है और प्रैक्टिस सेट मिलते हैं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगें किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती हैं? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, रेटिना से ये परिवर्तित होती है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में आपसे पूछा गया है, न्यूनीकृत पत्तियों और धसे हुए रंध्र किसके लक्षण होते हैं? तो न्यूनीकृत पत्तियां एवं धसे हुए रंध्र ये होते हैं आपका शुष्कोद्भिद के। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी शुष्कोद्भिद बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, लेड ऑक्साइड का व्यापारिक नाम क्या है? तो लेड ऑक्साइड को व्यापारिक तौर पर लिथार्ज कहा जाता है। यहां पर ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में पूछा गया है, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? सबसे इजी क्वेश्चन है, कई बार आपने किताबों में देखा है ये क्वेश्चन। यहां पर सही आंसर है आपका कॉर्निया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच में आपसे पूछा गया है, मैनग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक क्या है? तो मैनग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका राइजोफेरा। राइजोफेरा आपका ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छह में आपसे क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर छह में पूछा गया है, नागासाकी पर अमेरिका द्वारा गिराए गए बम में किसका प्रयोग किया गया था? तो नागासाकी पर जो अमेरिका में बम, अमेरिका ने बम गिराया था उसमें आपका प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा गया है आपसे, आंख के किस भाग द्वारा आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा नियंत्रित होती है कि कितना प्रकाश आंख में जाए? वो भाग होता है आपका आयरिस। आयरिस ये काम करता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा गया, समुद्र किनारे की वनस्पति इनमें से क्या कहलाती है, बताइए। तो समुद्र किनारे की वनस्पति यहां पर ऑप्शंस के अनुसार आपका लवणोद्भिद, ऑप्शन नंबर ए लवणोद्भिद वनस्पति बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। वाहनों में पेट्रोल के जलने से निम्न धातु वायु को प्रदूषित करती है, बताइए कौन सी? तो पेट्रोल के जलने से लेड जो है ऑप्शन नंबर बी वायु को प्रदूषित करती है। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, इसमें पूछा गया है आयरिस का क्या काम होता है? तो आयरिस का यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा है मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं? तो हमारे यहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं? सही आंसर हो जाएगा आपका सुंदरवन डेल्टा। सुंदरवन डेल्टा कहाँ पर है? तो बांग्लादेश और भारत की सीमा पर है, पश्चिम बंगाल के निकट है। ठीक है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कई बार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर बारह। इसमें आपसे पूछा गया है मोनाजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो मोनाजाइट बालू में पाया जाता है आपका थोरियम। यहां पर ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा थोरियम। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। इसमें आपसे पूछा गया है उम्र बढ़ने के साथ साथ निकट और दूर की दृष्टि वस्तुओं को फोकस करने में आंख की योग्यता में कमी क्या कहलाती है? तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी और आंख में कमी आएगी योग्यता में, तो उसको बोलते हैं प्रेसबायोपिया। ऑप्शन नंबर यहां पर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। इसमें आपसे क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह में आपसे पूछा गया है बाढ़ को रोका जा सकता है। तो बाढ़ को यहां पर सही आंसर हो जाएगा नदियों पर बांध बनाकर। नदियों को आप धीरे कर दोगे, बांध बना दोगे जगह जगह पानी, तो बाढ़ रुक सकती है। नहीं तो नदी अपने फ्लो में यदि बहने पे आई। और एक चीज़ और बता दें, प्रकृति के सामने आपके बांध भी नहीं टिकते, आप लोगों ने कई एग्जाम्पल देखे होंगे, है ना, भूतकाल में। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक स्थायी तत्व होता है बताइए। तो सर्वाधिक स्थायी तत्व यहाँ पर सीसा, ऑप्शन नंबर डी सर्वाधिक स्थायी तत्व होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे पूछा गया है कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग में लाया जाता है? तो कैमरे में जो लेंस होता है वो आता है आपका उत्तल लेंस। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, मृदा अपरदन रोका जा सकता है। तो मृदा अपरदन को वनों को उगा उगाकर रोका जा सकता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह में आपसे पूछा गया है इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है। तो बल्ब में फिलामेंट बना होता है आपका टंगस्टन की धातु से, ऑप्शन नंबर ए टंगस्टन का बना होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा गया है फोटोग्राफिक कैमरे को कौन सा भाग आंख की रेटिना तक की तरह कार्य करता है? तो कैमरे में जो आपका फिल्म होता है वो काम करता है आंख की रेटिना की तरह। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, वायु और जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? उसको बोला जाता है अपरदन। अपरदन ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, येलो केक नामक किस वस्तु की सीमा पार तस्करी की जाती है? तो येलो केक होता है आपका यूरेनियम ऑक्साइड। ऑप्शन नंबर यहां पर भी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो यूरेनियम ऑक्साइड को येलो केक भी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, जब प्रकाश के लाल, हरा व नीले रंगों को समान अनुपात में मिला दिया जाता है तो क्या होता है? तो यदि आप सबको मिला देंगे इन तीनों को तो ये बन जाएगा सफ़ेद रंग, option number D, white colour बन जाएगा। बिल्कुल व्हाइट कलर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है किसी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या किसकी होती है? तो किसी भी पारितंत्र में सबसे बड़ी संख्या प्राथमिक उत्पादों की होती है। प्राथमिक उत्पाद ऑप्शन नंबर बी में दिए गए हैं, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 देख लीजिए, गैलेना का रासायनिक नाम क्या है? तो गैलेना का रासायनिक नाम यहाँ पर लेड सल्फाइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी गैलेना का रासायनिक नाम। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 25, सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश होता है। तो सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश आपका बैगनी कलर का होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों कमेंट करके बताइए सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है, किस प्रकाश की सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य होती है? ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है। दोस्तों यदि तक आपने आधा वीडियो देख लिया और अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे उत्साहवर्धन के लिए, हमारे क्वेश्चन जो हम लाते हैं उसके लिए और हमें मोटिवेट करने के लिए ज़रूर लाइक करिएगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन लाते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 देख लीजिए, पारितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत क्या होता है? तो पारितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है सूर्य का प्रकाश, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 में आपसे पूछा गया है संचायक बैटरियों में निम्न में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो संचायक बैटरियों में यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आपने सुना भी होगा सीसा संचायक बैटरी, तो सीसी का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 28 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 में आपसे पूछा गया है कि फोटोग्राफी में मुख्यतः कौन से रंग होते हैं? तो फोटोग्राफी में आपके जो तीन मुख्य रंग होते हैं, लाल, नीला और हरा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में ये तीनों कलर दिए हैं, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर 29, किसी पारितंत्र में उत्पादकों का कार्य क्या होता है? तो उत्पादक जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो करते हैं सौर ऊर्जा को पकड़ना एवं इससे रासायनिक ऊर्जा में बदलना। पेड़ भी यही करते हैं ना, सौर ऊर्जा से जो है क्रिया करके अपना भोजन बनाते हैं, CO2 को लेते हैं और कार्बन CO2 को लेते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 30 में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य भी है? सोचिए, मजबूत भी है और खिंच भी जाता है, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका टंगस्टन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 में क्या पूछा गया है, यदि वायुमंडल ना हो तो आकाश का रंग कैसा होगा? यदि वायुमंडल ना हो तो आकाश काले कलर का दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 32 में आपसे पूछा गया है किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं? तो प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। फिर उनको जो खाता है तो भाई वो मांसाहारी बन जाता है या सर्वाहारी बन जाता है। ऑप्शन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर 33, आप कमेंट करके बताइए मनुष्य क्या है? मनुष्य क्या है? प्राथमिक उपभोक्ता है, द्वितीयक है या क्या है, तृतीयक है, बताइए। मनुष्य किस श्रेणी में आता है? अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से भारी धातु कौन सी है? तो ऑप्शंस के अनुसार जो ऑप्शन दिए हैं, यूरेनियम आपकी भारी धातु हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सूर्य की किरणों में कितने रंग होते हैं? तो सूर्य की किरणों में सात रंग होते हैं, किसी भी रंग आपको पता है सात रंग जो है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। खाद्य श्रृंखला बनती है, तो खाद्य श्रृंखला जो आपकी है वो बनती है उत्पादकों, उपभोक्ताओं एवं अपघटकों से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देख लेते हैं, इसमें पूछा गया है लेड पाइप पीने के जल को ले जाने के लिए उचित नहीं, ऐसा क्यों? तो लेड का पाइप क्या करेगा, ये वायु मिश्रित पानी के साथ घुलकर <clears throat> विषैले लेड हाइड्रोक्साइड का उत्पन्न कर देगा, जिसको पियोगे तो दिक्कत आ जाएगी, टॉक्सिक होता है। प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है, तो प्रकाश का जो रंग है उसकी तरंग दैर्ध्य द्वारा निश्चित होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, इसमें आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा पारितंत्र का अजीविकीय घटक है? तो पारितंत्र का अजीविकीय घटक यहां पर जल, option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए, question number thirty nine, question number thirty nine में पूछा गया है राजस्थान स्थित डेगाना किसके उत्पादन के लिए फेमस है? तो डेगाना जो है यहाँ पर सबसे ज्यादा आपका टंगस्टन होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए किस राज्य में सबसे ज्यादा कोयला उत्पादन होता है? भारत के किस राज्य में कोयला के कोयले के भंडार सबसे अधिक हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस, लाल कांच अधिक गर्म करने पर वह दिखाई देगा किस कलर का? तो लाल कांच को यदि बहुत ज़्यादा गर्म कर लोगे तो वो हरे रंग का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसमें पूछा गया है पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटकों, दो घटक कौन कौन से हैं बताइए। तो पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक हैं आपके जैविक और अजैविक। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देख लेते हैं, इसमें पूछा गया है आपसे निम्न में से किस धातु का गलनांक इतना कम है कि वह हाथ से ही पिघल जाएगी? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा गैलियम। ऑप्शन नंबर बी, इसका गलनांक इतना कम है कि वो हाथ से ही पिघल जाएगी। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देख लीजिए, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने को क्या कहा जाता है? तो प्रकाश में सात रंग होते हैं और एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, प्रिज्म से गुजरेगी तो सातों रंग आपको दिखाई देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की? तो पारिस्थितिकी तंत्र जो शब्दावली है वो टेंसले ने प्रस्तुत की। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देख लेते हैं, फोर्टी फाइव, नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए यूरेनियम का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा क्वेश्चन नंबर छियालीस। हरी पत्तियों का पौधा लाल रोशनी में रखने पर किस प्रकार का दिखाई देगा? तो हरे कलर की कोई चीज होगी, लाल रोशनी में रखोगे तो वो काले कलर की दिखाई देगी। आप मुझे कमेंट करके बताइए, कोई यदि लाल कलर का है और उसको आप लाल रोशनी में देखोगे तो वो किस कलर का दिखाई देगा? लाल ही दिखाई देगा या किसी और कलर का दिखाई देगा? यदि कोई और कलर का दिखाई देगा तो कमेंट करके बताओ वो किस कलर का दिखाई देगा। लाल रंग की रोशनी में कोई लाल चीज देखोगे चमकदार तो वो कैसी दिखाई देगी? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, स्व पारिस्थितिकी का अभिप्राय क्या है? तो स्व पारिस्थितिकी का अभिप्राय व्यक्तिगत जीवधारी का जीवधारी का पारिस्थितिकी अध्ययन। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, सफेद स्वर्ण के नाम से कौन जाना जाता है? तो सफेद सोने के नाम से, सफेद स्वर्ण के नाम से प्लेटिनम जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Question number forty nine, forty nine पूछा गया है, किस अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह, तो अपारदर्शी, अपारदर्शी वस्तु का रंग किस, किसके कारण होगा? जिसे वह परिवर्तित कर देता है ना, उस कलर का हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आखिरी ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पारिस्थितिकी निम्नलिखित में के बीच पारिस्थितिकी संबंधों का अध्ययन है। तो ये जो अध्ययन है वो जीव और वातावरण, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। इन दोनों के बीच का संबंध है, अध्ययन कहलाता है। दोस्तों कैसे लगे आपको क्वेश्चन? ये रहा आपका सरप्राइज क्वेश्चन। प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाले तत्व इनमें से कौन से हैं? जो आपको ऑप्शन दिए इनमें से क्या सही आंसर हो जाएगा जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं? कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों वीडियो यदि आपको अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ हमारा सपोर्ट करके चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, नहीं तो कम से कम दो से तीन दोस्तों को ज़रूर भेजना। जो वीडियो आपको अच्छा लगता है ना उसको ज़रूर भेज दिया करो, क्योंकि आपने पूरा देखा तो किसी ना किसी का फ़ायदा ज़रूर होगा, और किसी का हो चाहे ना हो हमारा ज़रूर हो जाएगा यदि आप शेयर कर देंगे तो। हमें मोटिवेशन मिलेगा, उत्साह मिलेगा कि हमारे वीडियो को ज़्यादा लोग देख रहे हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल भी रखो, अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।